नमस्कान न्यूज आज मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ दीप्ती भटनावर और जैन में कई प्रसिद और प्राजीन मंदिर हैं जिनका उलेक पुराणों में मिलता है इनी मंदिरों में से एक मंदिर गोर्धन सागर के पास नगरकोट माता का मंदिर है माता के इस मंदिर की जानकारी सकंद पुराण में दी गई है सकंद पुराण के अवंति खंड में बताये गया है कि नौ प्रतिकाओं में से साथवी कटोरी देवी है नगरकोट माता के मंदिर में कई अफसरों पर श्रदधालूं का ताथा लगता है लेकिन नौरातरी में यह श्रदधालों की भारी भीर उमरती है सुबह शाम मंदिर में ढोल नगाडे और घंटेों की गूंच के साथ माता की भव्वे आरती होती है बताया जाता है कि अवंतिका नगरी राजा विक्रमधित्या की नगरी थी जहां पर माता का मंदर स्थापित है इसी वज़ा से माता को नगर कोट महरानी भी कहा जाता है विक्रमा दित्या ने राज के यश, सुक्सान्ती और वेभव के लिए माता के मंदिर के स्थापना की थी मानेता है कि इस प्राजीन मंदिर में जो श्रद्धालू माता का दुर्गभी शेक कर दुर्गा शब्तश्मी का पाट करे और पूजा अर्चना करता है उसकी सभी मनोकामना पूरी होती है जब भी आती हूँ मातारानी के दरबार में तो सब इच्छाएं पूरी होती है और जो भी भकता आता है उसके सब मातारानी अपनी मनोकामना पूर्ण करती है यह भूत प्राजीन मंदिर है और जो कोश अध्धा पूरकात है उसकी जरूर जरूर पूरे होती है मा के कर पास यह मंदिर जो है अत्यन्त प्राचिन मंदिर है ऐसे क्यूदंतियां अनेक हैं लेकिन एक प्रमुख क्यूदंति यह है कि राजा विक्रमा दित्य ने अपने उजेन जो पूर प्राचिन उजेन जो अवंति का नगरी के नाम से प्रशलित है वो शेहर के इस साइब में उत्तर द्वार था तो नगर कोट के रेगर के फोटे पर ये विराज मांति इसलिए इसका नाम नगर कोट खड़ा है और देवी देवताओं को मतलों देवी शब्द लगा हुआ है संतोशी देवी पारवति देवी रक्षमी देग वगरा वगरा लेकिन इसके नाम के सास्थ में महारानी शब्द जुड़ा हुआ है यह नगर कोट महारानी है तो राजा विक्रमादित ने अपने राज में सुख सम्रदी एश्वर्य याश किर्ती आरोग सोभाग इतनी समस्त जो वस्तुमें होती है उनकी उनको रक्षा करने के लिए इसको नगर के द्वार पर आज तक चली आ रही है आज भी यह यह लोग यहां पूरे शहर के या बहार के लोग इसको इसी रूप में जानते हैं वो मनो कामनाय करते हैं उनके सुख सम्रदी एश्वर याश किर्ती वगेरा की सब मनोत कामनाय पूर्णी हो जाती है तो उससे संबंदित सब वस्तुमें इसकार यह इसी माननेता है साथ अब नगर कोट में इस मंदिर के सामने हुंड बना हुआ है यह अत्यंद प्राचीन है और इसके अलावा यह प्राचीन मंदिर कितना है इसका अनुमान आप यही लगा सकते हैं कि सिर्फ यह अंदर जो मंदिर है और ओटला बना हुआ है शी उन्चे स्थान पर बिठाते हैं उस हिसाब से बिठाया था और ये जो आसपास का इलाका है ये इससे भी नीचा होगा धीरे धीरे धुमर के तु अगरा की वज़े से भगा होता गया और आज हम इससे करीब करीब 15 फीट उन्चे हो गए उससे एक अनुमान लगा सकते हैं कि म पोर्ट न्यूज आज फिलाल के लिए इतना है आप बाने रहें न्यूज आज के साथ